Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. इससे पहले मैंने आपसे एक वीडियो शेयर की थी जिसमें मैंने बताया था कि मैं plant swap कर रहा हूँ। तो आज मैं आपसे इस वीडियो में वही प्लांट्स शेयर करूँगा जो कि मुझे plant swap में मिले हैं। और ये प्लांट्स मैंने जिनसे स्वैप किए हैं वो भी एक यूट्यूबर है, उनका भी यूट्यूब चैनल है और उनके चैनल का नाम है varinderjitvlogandgardening। तो ये मैंने सारे प्लांट्स जो हैं वरिंदर मैम से स्वैप किए हैं और मेरे ख्याल से ये फोर्थ या फिफ्थ टाइम मैं उनसे plant swap कर रहा हूँ। तो सबसे पहले ये देखिए एक मैक्सिकन पिटूनिया है। ये मेरे पास वाइट कलर वाला है लेकिन ये पिंक वाला नहीं था, तो ये उन्होंने मुझे दिया है, आ, मतलब कि रूट्स के साथ ही सॉइल में से निकाल के। और अभी मैंने ये प्लांट्स रिपोर्ट भी नहीं किए हैं, कुछ किए हैं जो succulents थे, तो ये अभी पानी में ही रखा हुआ है, तो आज मैं इन्हें रिपोर्ट करूँगा। और ये एक सिंगोनियम की वैरायटी है, जैसे देसी वाला सिंगोनियम होता है ना, सेम वैसा ही है, बस इसमें ना पिंक लाइनिंग सी होती है। ये देखिए आपको दिख रहा होगा, हर एक लीफ में बीच में ना पिंक लाइनिंग सी होती है। जैसे जैसे इसे मतलब कि थोड़ी धूप मिलती है या अच्छी ब्राइट लाइट मिलती है तो इसका वेरिएशन बढ़ता जाता है। तो ये भी रूट्स के साथ ही है, ये उन्होंने कटिंग दी है तभी निकाल के, तो ये भी मैंने पानी में ही रखा हुआ है। पानी में भी काफ़ी टाइम तक ये चल जाता है, लेकिन मैं आज इसे मिट्टी में शिफ्ट करूँगा। और ये दूसरी है हमारे पास पर्पल स्वीट पोटैटो वाइन। ये मेरे पास भी है, लेकिन जो मेरी है ना वो थोड़ी डिफरेंट है। मैंने ध्यान से देखा तो उसमें ना थोड़े तीन जैसे त्रिशूल होता है ना वैसे है, उसमें तीन तीन लीव्स जैसे होते हैं, लेकिन ये हार्ट शेप वाली है। तो ये उन्होंने पहले पानी में लगाई हुई थी, तो वो कह रहे थे कि और कटिंग ले जाओ, लेकिन ये बहुत तेज़ी से ग्रो हो जाती है, तो मैंने कहा एक ही कटिंग से मैं ग्रो कर लूँगा। ये देखिए रूट्स भी इसमें आ रही हैं, तो ये बहुत तेज़ी से फैल जाती है, तो मैंने एक ही कटिंग ली, इसकी ज़्यादा नहीं ली। और coleus, उनके पास इतने सुंदर सुंदर coleus थे, बहुत ही प्यारे coleus थे, कलर्स भी इतने अच्छे थे। सडनली पता नहीं क्या हुआ, मैंने भी देखा अपनी आंखों से तो सारे ही मतलब कि ख़राब हो चुके थे। ये जो बचे थे ऊपर से उन्होंने सारे कट करके मुझे दे दिए। तो देखो मैंने अभी पानी में रखा है, तो अगर चल जाए तो अच्छा है। बहुत ही अच्छी अच्छी वैरायटी थी, अब तो पता भी नहीं लग रहा कि कौन सी वैरायटी कौन सी है। ये देखो एक ये बहुत प्यारी वैरायटी थी, ये भी coleus की, बहुत ही ब्राइट कलर्स थे। सडनली उनके सारे ख़राब हो गए। और ये एक insulin का पौधा है, ये मेरे पास भी था, लेकिन मेरा जो है विंटर्स में डॉर्मेंसी में चला गया, तो उसके बाद मतलब कि रिवाइव ही नहीं किया, तो ख़त्म हो चुका था। और उनके जो है ग्राउंड में क्यारियों में ये लगा हुआ था, तो उन्होंने पूरा रूट्स के साथ ही उखाड़ के मुझे दे दिया। और देखिए जैसे क्यारियाँ होती हैं, ग्राउंड होता है, तो आपको पता है कीड़े मकोड़े स्नेल्स वगैरह आ जाते हैं, तो उन्होंने पत्ते खाए हुए हैं। ये normal है, कच्ची जगह में ऐसा होता ही है। और बहुत ही हेल्दी प्लांट्स थे उनके, ये वाले जो insulin का है, और फ्लावरिंग भी हो रही थी, तो शायद वो वीडियो शेयर करेंगे फ्लावरिंग की अपने चैनल पे। और ये एक फॉक्स टेल फर्न है, ये भी मेरे पास नहीं था, मुझे बहुत ही प्यारा लगता है ये प्लांट। पहले भी मैंने देखा हुआ था ये कहीं पे, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है ये। जैसे एस्पेरागस फर्न होता है ना, उसी फैमिली से बिलोंग करता है ये, लेकिन इसकी ये लंबी लंबी अच्छी ऐसी होती हैं, फॉक्स की जैसे टेल होती है वैसे। और ये भी उन्होंने मुझे पोट में लगा के दिया हुआ है, वेल ग्रोन प्लांट। और ये देखिए एक बड़े से कुल्हड़ में, काफ़ी अच्छा साइज़ है कुल्हड़ का, इसमें उन्होंने लगा के दिया। ये मैंने मांगा नहीं था उनसे, उन्होंने अपने से खुद से ही ये मुझे कुल्हड़ में लगा के दिया है, लगा के रखा हुआ था। ये philodendron की वैरायटी है, शायद मेरे पास ये वैरायटी है, पता नहीं अब सेम है कि अलग है। उसके लीव्स थोड़े बड़े हैं, अब पता नहीं कि इसके लीव्स छोटे ही रहती हैं बड़े होते हैं, लेकिन ये मुझे थोड़ी डिफरेंट लग रही है, शायद इसके लीव्स छोटे ही रहें। तो काफ़ी प्यारी वैरायटी है ये भी। ये उन्होंने अपने से खुद से ही लगा के मुझे दिया है अपने आप। और जो दूसरा है हमारा वो है ये बेबी सनरोज़ वेरीगेटेड वाला। ये मुझे मार्च, शायद मार्च या अप्रैल में मिली थी कटिंग, तो मैंने आपसे शेयर भी किया था। एग्लोनिमा के प्लास्टिक के पोट के नीचे मैंने उसकी कटिंग लगाई थी, बहुत ही हेल्दी ग्रो हो गई थी। पता नहीं ज़्यादा पानी के कारण गल गई या प्लास्टिक का पोट था या किसी कीड़े ने काट दिया, मैंने ध्यान ही नहीं दिया, बिल्कुल सूखी सी स्टेम रह गई थी। मैंने प्रोपोगेट करने की कोशिश भी की उसे, लेकिन नहीं चला। तो उनके पोट में लगा हुआ था ट्रे में, तो उन्होंने कहा ये आपके पास है, तो मैंने कहा नहीं आप कटिंग दे दो। तो उन्होंने कहा कटिंग नहीं, ये मेरे पास लगा हुआ है, तो आप पूरा ये ले जाओ। तो ये उन्होंने खुद के लिए लगाया हुआ था, लेकिन उन्होंने मुझे ये पूरा वेल ग्रोन प्लांट जो कटिंग चल चुकी है वो उन्होंने मुझे कुल्हड़ में लगा के खुद ही मतलब कि ऐसे ही उठा के दे दी। मैं कटिंग मांग रहा था, लेकिन उन्होंने कहा कटिंग क्या करनी है, ये मेरे पास जो है प्लांट लगा हुआ है, तो उन्होंने मुझे प्लांट ही दे दिया। और ये एक बहुत ही खूबसूरत एलो की वैरायटी है, ब्लैक एलो शायद इसे कहते हैं। ये उन्होंने ऑलमोस्ट टू इयर्स पहले मुझे दी थी, तो वो बहुत अच्छे से ग्रो भी हुई, बेबी प्लांट्स भी निकले, लेकिन वो इस बार गर्मियों में मेरी ना गल चुकी थी। सेरेमिक के पोट में मैंने उसे लगाया हुआ था। तो ऐसे सकुलेंट्स ना छोटे-छोटे अगर आप कुल्हड़ में लगाओ, छोटे-छोटे मिट्टी के पोट में, तो अच्छे चलते हैं। और ये कुल्हड़ भी उन्होंने मुझे दिया था, तो मिट्टी भर के मैंने ये खुद से लगा दिया है।
तो अब इसे शिफ्ट नहीं करना है, मिट्टी में ही, मिट्टी के कुल्हड़ में ही रहने दूँगा। और ये एक ना zz plant की छोटी सी कटिंग है, ये उन्होंने वैसी लगाई हुई थी खुद के लिए। तो मैंने उनसे ये कहा कि ये मुझे ज़रूर दो, तो उन्होंने मुझे दे दी ये। अब पता नहीं ये ग्रो होती है नहीं, लेकिन इसके साथ मुझे बहुत मतलब केयरफुल रहना है, बिल्कुल भी पानी इन्हें नहीं चाहिए। मिट्टी के कुल्हड़ में है तो चल जाएगी। और ये sedum लीनियर है, ये तो मुझे इतनी बार मिल चुकी है, लेकिन हर बार ना ये चल जाती है, अच्छे से ग्रो भी हो जाती है, लेकिन थोड़ी देर बाद ना ये ख़त्म हो जाती है, गलने लग जाती है। पता नहीं मैं सैरामिक के पोट में लगाता हूँ, सैरामिक के कप्स में लगाता हूँ इसलिए। तो इस बार मैंने डिसाइड किया है कि इसे छोटे से मिट्टी के कुल्हड़ में ही मुझे लगाना है, कोई इसे शिफ्ट नहीं करना है, चाहे जितनी मर्जी इसकी ग्रोथ हो। क्योंकि मैंने इस बार ऑब्ज़र्व किया है छोटे छोटे मिट्टी के पोट्स में, कुल्हड़ में जो सकुलेंट्स हैं ना अच्छे से ग्रो करते हैं। और ये कुल्हड़ है, उनके यहाँ एक मतलब कि शॉप है, तो वहाँ पे मिट्टी की ये बनते हैं, तो जो रिजेक्ट हो जाते हैं, मतलब कि जो नहीं आगे सेल होने के लायक होते हैं, तो वो वैसे ही फेंक देते हैं। तो वहाँ से वो ले आते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो उन्होंने उनको मैंने पहले कहा था कि मेरे लिए रख लेना, क्योंकि इनमें succulent कैक्टस बहुत अच्छे चलते हैं। तो उन्होंने मुझे ये पाँच छः दिए हैं। और सबसे अनबिलीवेबल जो सरप्राइज़ कह लो या गिफ्ट कह लो मेरे लिए, वो ये था। पोट में लगा के उन्हें उन्होंने मुझे ये black zz plant दिया है। देखिए कितना हेल्दी प्लांट है, कितनी हेल्दी ब्रांच है ये। और ब्लैक वाला है ये, ब्लैक वाला थोड़ा कॉस्टली आता है और देखने में भी बहुत ही खूबसूरत लगता है। लीव्स देखिए इसकी कितनी शाइनी है, एकदम वेल ड्रेन्ड सॉइल में उन्होंने लगाया हुआ है। ये वाटरिंग की हुई है उन्होंने ही, तो इसलिए आपको ऐसी लग रही होगी सॉइल, लेकिन वेल ड्रेन्ड सॉइल है एकदम, मतलब कि फर्टिलाइज़र भी बहुत अच्छा है इसमें। और देख ली देखिए कितना फ़र्क है ग्रीन और ब्लैक में, ऐसे पता नहीं लगता कि ब्लैक है ये ग्रीन है। तो ये उन्होंने जैसे ही मैं उनके एंट्री किया उनके घर में, तो उन्होंने प्लांट्स दिखाए, तो सबसे पहले उन्होंने यही दिखाया कि ये देखिए ये आपका गिफ्ट है। तो मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई, ये अनबिलीवेबल था मेरे लिए, मैंने कहा भी नहीं था और उन्होंने बताया भी नहीं कि मैंने आपके लिए लगाया है। तो वैसे अगर सरप्राइज़ मिले तो बहुत ही खुशी होती है, ख़ासकर इतना खूबसूरत प्लांट black zz. तो वैसे ही मैंने ये सारे प्लांट्स स्वैप किए हैं उनसे। मैंने तो बहुत थोड़े प्लांट्स दिए थे उन्हें, लेकिन उन्होंने मुझे काफ़ी अच्छे वेल ग्रोन प्लांट्स दिए हैं। आप देख सकते हो कितने हेल्दी प्लांट्स हैं। तो ऐसे टाइम टू टाइम मैं हर जगह से जहाँ से भी मिलते हैं प्लांट्स की कटिंग स्वैप करता रहता हूँ और अपनी कलेक्शन में बढ़ाता रहता हूँ। और बहुत ही अच्छा लगता है मुझे plant swap करने, और बहुत ही खुशी होती है दिल को। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Happy gardening.